Hello my dear students, how are you all? I hope everybody is doing very well. So I am Pavitra, I am Pavitra Bag here to teach you biology. So last class हम लोगों ने पढ़ा था Asexual Reproduction के बारे में। ओके, Asexual Reproduction के बारे में पढ़ चुके हैं। अभी Asexual Reproduction का लास्ट पार्ट बचा है, that is vegetative propagation. So today will study about vegetative propagation. Okay, तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का क्लास। सो Vegetative propagation होता क्या है? बेसिकली Vegetative propagation ये है, Vegetative propagation मतलब प्लांट का रिप्रोडक्शन होता है, प्लांट का रिप्रोडक्शन होता है। So it is the reproduction of plant. Okay, vegetative propagation को हम वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन बोल सकते हैं, वेजिटेटिव मल्टीप्लिकेशन बोल सकते हैं और वेजिटेटिव क्लोनिंग बोल सकते हैं। ठीक है, क्या बोला मैंने? Vegetative propagation can be known as vegetative reproduction, vegetative multiplication और वेजिटेटिव क्लोनिंग। ये तीनों नाम बोलेंगे Vegetative propagation तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो चारों का चारा यूज कर सकते हैं ये नाम। ओके, सो ये Vegetative propagation है क्या? It is a form of Asexual Reproduction. ये एक Asexual Reproduction है बच्चों। ठीक है, जनरली ये किसमें होता है? जनरली प्लांट्स में होता है। प्लांट्स का Asexual Reproduction को क्या बोलते हैं हम? Vegetative propagation. तो यहाँ पे क्या होता है generally? It is a form of asexual reproduction occurs, occurring in plants in which a new plant grows from a fragment of the parent plant or a specialized reproductive structure. तो क्या बोला यहाँ पे? You can see here, मान लो suppose, suppose we have a plant here, okay, मान लो ये हमारा प्लांट है, ओके, ये हमारा पेरेंट प्लांट है। तो इसी पेरेंट प्लांट में एक स्पेशलाइज्ड टिश्यू होगा जिसको हम स्टेम सेल भी बोल सकते हैं, जिसके पास एक नया प्लांट देने का, अ, क्षमता होना चाहिए। ओके, सो मान लो वो जो पार्ट है, मान लो ये तुम्हारा लीफ है या तुम्हारा ये रूट है, तो ये स्पेशलाइज्ड टिश्यू से तुम्हारा और एक नया प्लांट बनना, उसको हम बोलेंगे Vegetative propagation. इसी पर्टिकुलर पार्ट से, पूरा होल, होल प्लांट से या सीड से नहीं, एक रूट से हो सकता है, स्टेम से हो सकता है, नोड से हो सकता है, इंटरनोड से हो सकता है या तुम्हारा लीफ से हो सकता है। तो इन्हीं चीज़ों से, पार्ट्स ऑफ द प्लांट से अगर रिप्रोडक्शन हो रहा है प्लांट में तो उसको क्या बोलेंगे? Vegetative propagation बोलेंगे। हम सीड्स के बात नहीं बोल रहे हैं, ठीक है। Okay, so vegetative propagation can be of two type. One is your stems, uh, sorry, natural methods, another one is your artificial methods. तो दो तरह का होगा हमारा Vegetative propagation, एक हो गया तुम्हारा natural methods, another one is your artificial method. Okay, सो चलो देखते हैं, स्टार्ट करते हैं with natural methods. Natural methods में क्या-क्या चीज़ें आते हैं देखो, एक पढ़ेंगे बल्ब्स, दूसरा पढ़ेंगे ट्यूबर्स, तीसरा पढ़ेंगे राइजोम्स, फोर्थ पढ़ेंगे Suckers एंड फिफ्थ पढ़ेंगे Runners. ये इंपॉर्टेंट है, उसके अलावा भी और दो तीन चीज़ें मैं पढ़ाऊंगा यहाँ पे। तो इसमें इंपॉर्टेंट क्या है देखो, जितना भी मैं नेचुरल मेथड्स या आर्टिफिशियल मेथड जितना भी पढ़ाऊंगा उसमें प्रोसेसेस जो है बहुत ही सिंपल है एंड प्रोसेसेस इंपॉर्टेंट उतना नहीं है बच्चों। तो ये यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या है, important is your examples. Examples बहुत ही इंपॉर्टेंट है और एग्जाम्पल्स से ही तुम्हारा नीट में एग्जाम आता है, तुम्हारा बोर्ड्स में एग्जाम आता है, मतलब बोर्ड्स में क्वेश्चन आता है। तो you have to memorise all the examples from here. Okay, bulbs के लिए क्या क्या चाहिए हमको, गार्लिक का एग्जाम्पल दिया मैंने और यहाँ पे स्क्विल है। ट्यूबर्स का एग्जाम्पल क्या है, जालाप एंड पटाटो। राइजो, राइजोम्स का क्या है, जिंजर एंड टर्मरिक। Suckers का क्या है, लिकोराइस। Runners का क्या है, मिंट एंड चेमोमाइल। ये दो दो एग्जाम्पल्स मैंने दिया है यहाँ पे और बहुत सारे एग्जाम्पल्स है जिसको तुम लोग को याद रखना होगा, मैं आगे जाकर बताऊंगा। ओके, चलो स्टार्ट करते हैं बर्ड्स के साथ, बल्ब्स के साथ। ओके, बल्ब्स क्या होता है? जनरली Bulb एक Bulb लाइक स्ट्रक्चर एक प्लांट होता है। मान लो फॉर एग्जांपल मैंने तुम लोग को दिया यहाँ पे ओनी, एक मिनट, ओनियन, मान लो एग्जाम्पल है तुम्हारा ओनियन। ओनियन देखे होगे, ओनियन का स्ट्रक्चर जनरली तुम्हारा Bulb जैसा स्ट्रक्चर होता है। ओके, उसी Bulb लाइक स्ट्रक्चर में देखो, मान लो ये हमारा सॉइल लेवल है, सॉइल के अंदर ऐसे Bulb प्रेजेंट होता है तुम्हारा ऑनियन, ऐसे रूट होता है यहाँ। और इसी Bulb में, इसी Bulb में बहुत सारे ऐसे LAYERING होता है, ऐसे LAYERING, फ्लैशी लेयर बोला जाता है इसको। तो जब ये Bulb का, ये Bulb का जब एंड ऑफ द लाइफ आता है, लाइफ का एंड आता है, तभी तभी क्या होता है यहाँ पे तुम्हारा, यहाँ पे बर्ड्स पहले से ही फॉर्म हो गया होता है। यहाँ पे मान लो बर्ड, ये है हमारा बर्ड, इसको हम बर्ड बोलेंगे। तो रूट में जो तुम्हारा राइट रूट के पास तुम्हारा बर्ड फॉर्म होगा, इसी बर्ड बाद में जाकर ये क्या बनाएगा, एक नया प्लांट बना देगा। देखो कैसे बनाएगा, लुक here. सपोज मान लो ये हमारा Bulb था और Bulb के अंदर जो ये जो हमारा रूट्स था, ये जो बर्ड्स था, ये बर्ड्स तुम्हारा फिर से यहाँ पे एक एक Bulb बनाने लगेगा। और इसका जब ये पेरेंट का जब लाइफ एंड होने जाएगा, यहाँ से तुम्हारा ये नया प्लांट बना देगा। This is the bulb vegetative propagation. Okay, look क्या हो रहा है, bulbs are shortened Bulbs are certain underground storage structures. They are stem that are enclosed with fleshy concentric layered leaves. Okay, then bulbs produce smaller buds, that is known as lateral buds, which appear between the layers of the parent bulb. क्या बोल रहा है यहाँ पे? देखो बल्ब्स के बारे में कुछ चीज़ें जानना होगा। Bulbs are certain, bulbs are certain का मतलब क्या है? छोटा छोटा होते हैं, अंडरग्राउंड में रहते हैं, मतलब मिट्टी के नीचे रहते हैं। They are storage structure. Storage structure का मतलब क्या है? उनमें फूड स्टोर रहता है, न्यूट्रिशन प्रेजेंट रहता है। ऑब्वियसली हम ऑनियन को खाते हैं तो ऑनियन में न्यूट्रिशन होगा, तो उसको बोलते हैं हम storage structure. Okay, they are stem, ये तुमको याद रखना होगा, this is very much important. तुम्हारा Bulb जो है वो क्या है, रूट है कि स्टेम है? That is your stem. ये तुम्हारा नीट में पूछ सकता है, तो ये स्टेम है। Okay, that are enclosed with fleshy concentric layer leaves. देखो मैंने दिखाया था कैसे लीव्स ऐसे लेयर लेयर होके रहता था तुम्हारा fleshy leaves. Okay, then bulb produce smaller buds, छोटा छोटा बड्स प्रोड्यूस किया था जिसको हम क्या बोल रहे थे, लेटरल बड्स बोलते हैं, which appears between the layers of the parent bulb. Parent bulb जो होता है उसमें जो लेयर्स वगैरह होता है उसके बीच में तुम्हारा बड्स फॉर्मेशन होता है। चलो आगे चलते हैं। Now as the mature plants get to the end of its life, the lateral bud develops into a smaller bulb that attaches to the base of the parent bulb. तो क्या होता है, हमारा जो पेरेंट Bulb है उसके नीचे क्या फॉर्म होता है, बड फॉर्म होता है। तो पेरेंट बॉडी जब तुम्हारा उसका लाइफ का एंड पार्ट आ जाता है तभी तुम्हारा जो बड्स होते हैं, छोटा छोटा बड्स वो, वो क्या करते हैं, डेवलप होने लगते हैं पूरा तुम्हारा छोटा छोटा Bulb के हिसाब से। उसी Bulb को हम प्लांटेड करके नया एक Bulb स्ट्रक्चर, नया एक Bulb प्लांट बना सकते हैं। Okay, so the new bulb can be separated and planted. तो पेरेंट बॉडी से सेपरेट करके हम उसको प्लांटेड कर सकते हैं। So here is a diagram of your, uh, bulb vegetative propagation. This is our bulb. Okay, ये हमारा Bulb है। देखो Bulb के अंदर कैसे लेयर, लेयरिंग्स हुआ है। इसी लेयर के बीच में देखो यहाँ पे छोटा छोटा बर्ड्स बना है। इसको क्या बोल रहे हैं हम, लेटरल बड्स बोल रहे हैं। यही लेटरल बड्स तुम्हारा जब सीजन एंड हो जाएगा, एंड ऑफ द सीजन में तुम्हारा ये छोटा छोटा Bulb बनने लगेंगे। ये जब पेरेंटल बॉडी बनने लगेगा तो ये छोटा छोटा Bulb बनने लगेंगे और इसी Bulb को हम क्या करेंगे, सेपरेट करके हम इसको प्लांट कर सकते हैं और उसी से हमारा नया Bulb मिल सकता है। So this is vegetative propagation of bulbs. Okay, चलो एग्जाम्पल्स ऑफ Bulb, ये तुम लोगों को याद रखना होगा। एक है तुम्हारा onion, garlic, shallots, hyacinth, daffodils, lilies and tulips. ये इतना सारा एग्जाम्पल्स है, तुम लोगों को याद रखना होगा बच्चों। तुम्हारा प्रोसेस जितना इंपॉर्टेंट नहीं है, मैं फिर, फिर, फिर ब-, एक और एक बार बोल रहा हूँ, बार बार बताऊंगा अभी ये बात। Example is very very important, so you have to memorise all your, uh, examples. Okay, तो तुम लोग एक नोट्स बना लेना चाहिए तुम लोगों को कि, अ, Bulb Vegetative propagation लिख दिया वहाँ पे तुम्हारा एग्जाम्पल्स, उसके बाद तुम्हारा Tuber propagation वहाँ पे लिख दिया एग्जाम्पल्स। इसी तरह से तुम लोगों को एग्जाम्पल्स को याद करना होगा। ओके, चलो then come to the tuber propagation. Tuber propagation क्या होता है बच्चों? Tuber का मैं एक एग्जाम्पल देता हूँ, पटाटो। मान लो ये हमारा एक पटाटो है, ठीक है। पटाटो में छोटा-छोटा नोड्स प्रेजेंट होते हैं, ओके, नोड फॉर्म होते हैं। इन नोड्स को हम आय भी बोलते हैं, ओके। इसी आय एक दिन क्या होता है, आय जो होता है, आय से तुम्हारा ऐसे सूट फॉर्म होता है, सूट के बाद यहाँ से तुम्हारा लीफ भी फॉर्म हो जाता है। तो इसको हम कट करके सेपरेट करके अगर कहीं और जगह में प्लांट कर देंगे तो ये फाइनली हमको एक पटाटो दे सकता है। So this is tuber vegetative propagation. Okay, देखते हैं क्या होता है यहाँ पे। सो, uh, Tuber Vegetative propagation दो तरह का हो सकता है, एक हो गया स्टेम Tuber से हो सकता है, दूसरा हो गया रूट Tuber से। तो stem tuber in vegetative propagation क्या है देखते हैं। स्टेम Tuber से आइज और nodes on them that can produce new shoot. मैंने अभी जो तुम लोग को टम-, अ, सॉरी, पटाटो का जो एग्जांपल दिया वो तुम्हारा है स्टेम Tuber. तो स्टेम Tuber में क्या होता है, आयज होते हैं, आयज और नोड्स कह सकते हैं उनको। तो वही आय और वही नोड्स तुम्हारा नया शूट बना सकते हैं। तो तुमको ये पूछ सकता है क्वेश्चन में, स्टेम Tuber में कौन सा पार्ट तुम्हारा नया शूट्स बनाता है। ओके, एग्जाम्पल हो गया पटाटो Tuber, जाम हो गया। Then the eyes often begin to sprout into new, new shoots. तो मतलब उसी आय से, उसी नोड से तुम्हारा नया जो शूट है फॉर्म होता है, यही बोल रहा है ये बात। ओके, Each shoots that appears on the tuber can be cut and planted to produce a new plant. और एक बार मैं इसको बता देता हूँ, देखो स्टेम Tuber, तुम्हारा स्टेम Tuber में क्या होता है, आई एंड नोड्स होता है, आई और नोड्स। सो यही आई तुमको पूछेगा एग्जाम क्वेश्चन में कि कौन सा पार्ट स्टेम Tuber में नया शूट बनाने में हेल्प करता है, तो तुम लोगों का आंसर होना चाहिए आईज और नोड्स। तो इसका एग्जाम्पल हो गया पटाटो Tuber एंड याम्स। तो the eyes begin to sprout into new shoots, तो स्प्राउट करेगा, जो आय है वहां से नया शूट बनेगा, नया शूट अंकुरित होगा, ठीक है। उसके बाद each shoots that appear on the tuber, जितना शूट भी तुम्हारे Tuber में बनेगा सबको कट करके we can plant them, and plant करने के बाद क्या होगा, हमको न्यू, न्यू प्लांट मिल सकता है। So this is our stem stem tuber vegetative propagation.
Okay, now look here, there is an a beautiful image here. Okay, so ये हमारा है पटाटो, दिस इज आवर पट्टा, और एक मिनट यार, potato, this is our potato. Potato में देखो ये आयज है, ये वगैरह आयज है, इसी आयज से तुम्हारा बर्ड बन रहा है और इसी बर्ड से तुम्हारा नया सूट बन रहा है। इसी को हम क्या करेंगे, यहाँ से कट कर देंगे, कट कर देंगे यहाँ से, और कट करके यहाँ के पे कहीं पे प्लांट कर देंगे। तो यहाँ से हमको फिर से एक स्टेम Tuber का प्लांट मिल जाएगा। ओके, चलो move to the another slide, that is root. Root में क्या होता है, रूट पार्ट वही होगा। रूट का एग्जांपल दिया है देखो, स्वीट पटाटो, बेगोनिया एंड दलिया, ये तीनों एग्जांपल याद रखना होगा। देखो रूट में होता क्या है, एक सोलन रूट्स होता है, सोलन रूट होता है जो कि तुम्हारा स्टोरेज स्ट्रक्चर देता है। मतलब जो रूट है वो फूला हुआ रहेगा, वो फूला हुआ क्यों रहता है, उसमें खाने, खाना होता है, न्यूट्रिशन होता है। So tuber can develop into new plant that have identical genetic makeup as the parents. तो ये Tuber तुम्हारा नया प्लांट बन सकता है, जैसे कि पेरेंट प्लांट एंड जो नया प्लांट बनेगा उन दोनों के बीच में जो जेनेटिक मेकअप होगा वो सेम होगा बोल रहा है, आइडेंटिकल होगा बोल रहा है। तो ये एक टाइप का क्लोन का एग्जाम्पल हो गया बच्चों, ये एक टाइप का क्लोन का एग्जाम्पल हो गया। Tubers with bud at the base of the stem can also be separated and new plant produce from them. तो ये बोल रहा है जो हमारा Tuber होता है, Tuber का जो बेस ऑफ द स्टेम में तुम्हारा बनेगा बड, और उसी बड को हम निकाल कर सेपरेट करके हम नया प्लांट बना सकते हैं। जैसे कि देखो आगे देखो, यहाँ पे देखो, सुनो, यहाँ पे हमारा ये है स्वीट पटाटो का example, this is sweet potato, okay, this is our sweet potato. Okay, sweet potato के बेस जो तुम्हारा ये है हमारा स्टेम है, स्टेम के बेस में देखो नया बर्ड फॉर्म हुआ है, बर्ड बना है, उसी बर्ड से तुम्हारा नया सूट बना है। तो ये सूट को हम क्या करेंगे, कट कर देंगे यहाँ पे और कहीं पे प्लांट कर देंगे, तो हमको वहाँ पे नया रूट Tuber प्लांट मिल जाएगा। So this is root vegetative propagation. Okay, then come to the rhizomes in vegetative propagation. Rhizomes क्या है, what is the meaning of rhizomes, you have to, uh, answer this question in the comment section. Okay, तुम लोगों को कमेंट सेक्शन में इसका आंसर देना है। Okay, now come to the rhizomes are, मैं इसको बता देता हूँ तुम लोगों को। देखो राइजोम्स क्या होते हैं, जनरली सॉइल में मिलते हैं। ये एक्चुअली रूट स्ट्रक्चर नहीं होते हैं, रूट जैसा नहीं लगते हैं, हालांकि रूट जैसा ही है बट रूट जैसा नहीं दिखते। ओके, तो राइजोम्स का मैं हिंट्स भी दे दिया, तुम लोग, अ, कमेंट सेक्शन में बताना व्हाट इज राइजोम्स। ओके, चलो क्या होता है, ये मान लो सॉइल लेवल है। ओके, सॉइल लेवल है, जनरली ये जो हमारा राइजोम्स होते हैं, एग्जाम्पल दे रहा हूँ मैं एक जिंजर का, ऐसे सेगमेंटेड होते हैं, ऐसे सेगमेंटेड, इसी सेगमेंटेड पार्ट से तुम्हारा ऐसे बर्ड निकलेंगे, नोड्स यू कैन से, उसी से तुम्हारा नया शूट्स बनेगा। जितना शूट, जितना बर्ड्स बनेगा, जितना नोड होगा उतना शूट्स बनेगा। तो एक एक शूट से हम नया प्लांट बना सकते हैं। ये हमारा राइबोसोम का Vegetative propagation है। तो यहाँ पे देखो, rhizomes segmented fleshy underground stems, they serve as storage and reproductive structure. Example हो गया canna, lilies, bearded iris, ginger and bamboo and turmeric भी है। तो राइजोम्स क्या है बोला यहाँ पे, राइजोम्स कुछ सेगमेंटेड पार्ट होते हैं, सेगमेंटेड होते हैं, ऐसे पार्ट पार्ट होते हैं, ऐसे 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 ऐसे। ओके, ये हो गया segmented. Okay, and they are fleshy underground stem, fleshy structure होते हैं, अंडरग्राउंड में होते हैं, मिट्टी के अंदर होते हैं। They serve as storage and reproductive storage. तो ये स्टोरेज है, स्टोरेज का मतलब मैं बार बार बता रहा हूँ बच्चों, जहाँ पे स्टोरेज लिखा होगा इसका मतलब उसे प्लांट में न्यूट्रिशन प्रेजेंट होगा। तो इसका मतलब जो हमारा राइजोम से जो जिंजर मैंने एग्जांपल दिया वो एक हम, हमको क्या देता है, न्यूट्रिशन देता है। तो they have storage, okay, and have reproductive structure, उनमें ही तुम्हारा रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर होगा, उनमें ही तुम्हारा सेक्सुअल ऑर्गन होगा। ओके, उसका एग्जाम्पल है canna lilies, bearded iris, ginger, bamboo, turmeric. इसको याद रखना है, you have to memorise all these things. Okay, चलो आगे चलते हैं। सो लुक हियर, यहाँ पे तुम्हारा ब्यूटीफुल सा डायग्राम है जिसमें तुम्हारा जिंजर का एग्जाम्पल दिया है। देखो कैसे सेगमेंटेड है, ऐसे सेगमेंटेड है ये, और तुम्हारा मिट्टी के नीचे है। देखो ये हो गया सॉइल सरफेस, सॉइल सरफेस के नीचे है, तो ये अंडरग्राउंड स्टेम हो गया, ठीक है, अंडरग्राउंड हो गया ये। तो यहाँ पे देखो तुम्हारा बर्ड बना रहा है, ये, ये पार्ट बर्ड, बर्ड से तुम्हारा देखो न्यू शूट बन रहा है, तो इसको हम कट करके नया प्रोपागेशन कर सकते हैं। Okay, now culms, okay, now come to the culms. Culms in vegetative propagation. Culms में क्या होता है जनरली, देखो कम्स के बारे में बता देता हूँ। Culms are storage structure of some plants, ये भी स्टोरेज स्ट्रक्चर है। They are swollen underground stem with dry skin leaves covering them. Okay, swollen part होते हैं, सोलन होते हैं, फुला हुआ रहते हैं और अंडरग्राउंड स्टेम है ये। Okay, now in favourable condition they grow in size and can remain dormant in adverse condition. Adverse condition में वो लोग डॉर्मेंट हो जाते हैं। Culms can be cut into pieces and each pieces, each piece planted to the produce a new plant. Okay, the daughter culms that grow on mature culms are called cormels. Cormels can also separated and planted. Okay, देखो यहाँ पे ध्यान से देखो और एक बार यहाँ पे क्या क्या क्वेश्चन आ सकता है। तो कर्म्स आर स्टोरेज स्ट्रक्चर है कि नहीं, स्टोरेज स्ट्रक्चर, स्टोरेज स्ट्रक्चर है कि नहीं, ये पूछ सकता है। तो yes, culms are storage structure. Another thing, ये सोलन होते हैं, अंडरग्राउंड स्टेम होते हैं। ये पूछ सकता है कि अंडरग्राउंड स्टेम है या अंडरग्राउंड रूट है। So culms are underground stem, okay. और उसमें तुम्हारा लीव्स जो स्केल कवर होके रहता है, ड्राई स्केल प्रेजेंट रहता है, ओके। तो यहाँ पे एक चीज बोला है देखो, in favourable condition they grow in size and remain dormant in adverse condition. तो यहाँ पे लिखा है फेवरेबल कंडीशन मतलब जब जो एनवायरनमेंट जो है अच्छा होगा तभी क्या होगा, ये लोग उनका साइज अच्छा ग्रो होगा, but they remain dormant, dormant हो जाएँगे इन एडवर्स कंडीशन। जब खराब कंडीशन हो जाएगा, अनफेवरेबल कंडीशन आ जाएगा, तो ये लोग क्या हो जाएँगे, डर्मांट। डर्मांट का मतलब क्या होता है, इनएक्टिव हो जाते हैं। इनएक्टिव मतलब उसी टाइम ग्रो नहीं होगा उनका। तो culms only can grow in the, only can grow in the favourable condition and they got dormant at the adverse condition. ये क्वेश्चन पूछ सकता है तुम्हारा, डर्मांट कब होता है, कम्स कब होता है, जब एडवर्स कंडीशन आता है। तो जो कर्म्स है, कर्म्स को हम कट कर सकते हैं पीसेस में, उसको एक एक पीस को हम प्लांटेड कर, प्लांट करके नया प्लांट बना सकते हैं। तो जो डॉटर कर्म्स ग्रो करेगा, जब मैच्योर होगा, उसको हम बोलते हैं कर्मेल्स। जो डॉटर जो कर्म्स बनेगा, उस जो ग्रो करेगा उसको क्या बोलेंगे हम, कर्मेल्स। ये पूछ सकता है, बोल सकता है कि मैच्योर कर्म्स को क्या बोलते हैं हम, ये पूछेगा question, what is the mature corms, क्या बोलेंगे हम उसको, kernels. Kernels can be separated and planted. Kernels को हम सेपरेट कर देंगे और उसको प्लांट कर देंगे, ओके। नाउ ये है हमारा कर्म्स का एग्जाम्पल्स वगैरह। ये देखो तुम्हारा दिया है, इधर दिया है तुम्हारा क्रोकस, गेडियोलास एंड ट्यूबरस, बेगोनियास, इस ये है एग्जाम्पल, तुम लोगों को याद रखना होगा। देखो यहाँ पे तुम्हारा ये जो है, देखो नोड बना है, ये जो तुम्हारा डॉटर कर्म्स है, इसको ये मैच्योर होने के बाद इसको कर्मेल्स बनेंगे। हर एक कर्मेल्स को इसको क्या कर देंगे, यहाँ पे कट कर देंगे, ऐसे ऐसे कट कर देंगे, यहाँ से कट कर देंगे। कट करने के बाद वो क्या कर देंगे, उसको प्लांटेड कर देंगे। और मैच्योर को क्या बोलेंगे, कर्मेल्स बोलेंगे। मैच्योर कर्म को क्या बोलेंगे, कर्मेल्स बनेंगे, बोलेंगे, okay. Then come to the suckers. Suckers क्या होता है बच्चों, Suckers देखो, मान लो मैं यहाँ पे एक, अ, डायग्राम बना रहा हूँ तुम्हारे लिए, okay. Let me draw this diagram, okay. We have banana tree here. मान लो ये हमारा बनाना ट्री है। चलो कोई बात नहीं, थोड़ा एडजस्ट करते हैं, सुंदरता में नहीं जाना है हमको, डायग्राम सीखना है। Okay, so we have comes here. Okay, मान लो यहाँ पे इसके बेस में रूट पार्ट से एक सकर बनेगा, ऐसे सकर। सकर क्या होता है? सकर है the capacity of suction. Suckers का कैपेसिटी है दैट कैन सक। ओके, वो सक कर सकता है, एब्जॉर्ब कर सकता है nutrition from the soil. Okay, तो इसीलिए इसको Suckers बोलते हैं। इसी नीचे बेस ऑफ द स्टेम, ये हमारा स्टेम हो गया बनाना का, और इसी बेस में, बेस में से तुम्हारा सकर बना है, तो सकर बनेगा बेस ऑफ द स्टेम से, और ये तुम्हारा फाइनली ग्रो होके नया नया एक न्यू प्लांट बन जाएगा। सो Suckers में ऐसे ही तुम्हारा Vegetative propagation होता है। Suckers में क्या होता है, बेस ऑफ द स्टेम में तुम्हारा एक नया सा एक सकर बनेगा और वही सकर तुम्हारा नया प्लांट बन जाएगा, तो इसको बोलेंगे हम सकर प्रोसेस। ओके, देख लेते हैं इसके बारे में एग्जाम्पल क्या है। Banana, plantains, raspberry and cherry, liquorice भी है तुम्हारा, इसको एग्जाम्पल को याद रखना है तुम लोगों को। Suckers that grows from the stem of the parent plant. देखो बोल रहा है कि ये क्वेश्चन आ सकता है, Suckers कहाँ से ग्रो करते हैं? Suckers ग्रो करते हैं base of the stem of the parent plant. Parent plant का स्टेम के बेस से ग्रो करते हैं। ये हो गया इंपॉर्टेंट बात इसका। दूसरा, the to propagate suckers the division method is used. Obviously division method होगा, सेल डिवीजन नहीं होगा तो कैसे ग्रो करेगा। Okay, the new suckers will grow to become mature plant that will are that will also produce new sucker. तो ये जो Suckers हैं, Suckers आगे बढ़कर वो मैच्योर होंगे और उसी मैच्योर सकर से, मैच्योर प्लांट से नया सकर भी बन सकता है। देखो यहाँ पे तुम्हारा दिया हुआ है Suckers का एग्जाम्पल। देखो यहाँ पे यू कैन सी ये हमारा पेरेंट प्लांट है। Okay, this is our parent tree. Parent tree के बेस ऑफ द स्टेम, देखो ये हमारा स्टेम हो गया, स्टेम के बेस में तुम्हारा सकर बना हुआ है। उसी सकर फिर नया प्लांट बनेगा, उसी नया प्लांट से फिर से सकर बन के उसी सकर से फिर से तुम्हारा मैच्योर होने के बाद नया प्लांट बन सकता है। ओके ओके, चलो आगे चलते हैं। ओके, now come to the leaves. Leaves में होता क्या है बच्चों, मैं तुम लोग को लीव्स में थोड़ा बता देता हूँ। लीव्स में जनरली हमारा मान लो this is a leaf, okay, this is a leaf, okay, this is a leaf. ये जो तुम्हारा है ये क्या है, लीफ का मार्जिन है। ओके, लीफ का मार्जिन है। लीफ के मार्जिन में बहुत सारे ऐसे छोटे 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 बर्ड्स होते हैं। ये क्या है? बर्ड्स। ओके, ये है लीव्स मार्जिन के प्रेजेंट हुए बर्ड, इसको क्या बोलेंगे? बर्ड। तो ये बर्ड अगर जब ग्राउंड में टच करेगा, ग्राउंड में जब ये टच करेगा, इसी बर्ड में से तुम्हारा छोटा छोटा ऐसे, सॉरी ग्राउंड ऐसे ऐसे ऐसे, सॉरी एक मिनट, लीफ के मार्जिन में बर्ड्स प्रेजेंट होते हैं, बर्ड से तुम्हारा एडवेंटिशियस रूट निकलता है। ये तुम्हारा क्या हो गया? ये तुम्हारा रूट है। जब ये ग्राउंड में टच करेगा, हर एक तुम्हारा बर्ड तुम्हारा क्या दे देगा? एक एक प्लांट दे देगा। इस ये है तुम्हारा लीव्स में। ओके, चलो देखते हैं क्या है लीव्स क्या है। Some leaves such as the Begonia, Bryophyllum, Streptocarpus, Kalanchoe and Saintpaulia. Okay, Saintpaulia, इसको हमको याद रखना होगा, ये एग्जाम्पल है। तो दे हैव बर्ड्स, क्या होते हैं? Buds on their margin. Margin में क्या हो गया? बर्ड्स प्रेजेंट होते हैं। This birds have adventitious root, उसी बर्ड्स में क्या प्रेजेंट होते हैं? एडवेंटिटियस रूट प्रेजेंट होते हैं। So what is adventitious root, ये तुम्हारा एक क्वेश्चन है, ये तुम लोग पढ़ चुके हो, इसका आंसर क्या है तुम लोगों को कमेंट सेक्शन में देना होगा। Okay, usually when such leaves touch the ground, जब ग्राउंड को टच करेंगे they developed a new plant. Okay, new plant वहाँ पे डेवलप्ड हो जाएगा। ओके, देन उसके बाद वो तुम्हारा इंडिपेंडेंट, इंडिपेंडेंट प्लांट बन जाएगा और उसको हम क्या करेंगे, दूसरे कहीं जगह में प्लांटेड कर देंगे। This is the vegetative propagation of leaves. Okay, चलो ये देखो तुम्हारा दिया है, ये तुम्हारा हो गया मार्जिन, ये तुम्हारा हो गया मार्जिन। इसी मार्जिन में, मार्जिन में छोटा छोटा लीफ बर्ड्स है। लीफ बर्ड देखो यहाँ पे तुम्हारा लीफ बर्ड के नीचे यहाँ पे देखो एडवेंटिशियस रूट दिया है। ये जब ग्राउंड में टच होता है तो इसी से तुम्हारा नया नया प्लांट बन सकता है। ओके, सो ये एक फिगर दिया है, देखो leaf of Bryophyllum with buds, इसके बारे में पूछता है बच्चों, ठीक है, ब्रायोफाइलम्स के बारे में पूछता है। एग्जाम्पल है ये हमारा लीव्स का, तो इसी से तुम्हारा एग्जाम्पल सॉरी क्वेश्चन आता है, तो इसको याद रखना है तुमको। देखो ये यहाँ पे देखो सुंदर सा डायग्राम बनाया हुआ है कैसे लीफ बर्ड बने हैं। देखो ब्रायोफाइलम में ये देखो, ये है तुम्हारा बर्ड्स, ये है, ये है हमारा बर्ड्स। ओके, इसी बर्ड में से तुम्हारा छोटा छोटा एडवेंटिशियस रूट होगा और उसी से तुम्हारा नया प्लांट बन सकता है। Okay, then come to the runners. Runners क्या होते हैं बच्चों? Runners क्या होता है? जो दौड़ते हैं, ऑब्वियस सी बात है। मान लो ये हमारा एक प्लांट है, okay, this is our plant. इसका जो एक नोड है, ये, ये जो नोड है, ये मान लो हमारा सॉइल सरफेस में टच हो गया। जब ये सॉइल सरफेस में ऐसे टच हो जाएगा, मान लो ऐसे टच हो गया, जब टच होगा तो यहाँ पे तुम्हारा एडवेंटिटियस रूट बनेगा। क्या बनेगा? दिस इज एडवेंटिटियस रूट बन जाएगा। जब एडवेंटिटियस रूट बनेगा, यहाँ से तुम्हारा पूरा नया का नया प्लांट बन जाएगा। सो ये देखो, यहाँ से एक जगह में यहाँ पे तुम्हारा रन किया, फिर यहाँ से तुम्हारा यहाँ पे, फिर ऐसे ऐसे करके बहुत सारे एक जगह से दूसरे जगह में पहुँच जाएगा इसका जो प्लांट है। तो ये एक जगह से दूसरे जगह में पहुँच रहा है, तो ये क्या कर रहा है, रन कर रहा है। और यहाँ पे जो तुम्हारा स्टेम है इसको कट कर देंगे तो डिफरेंट डिफरेंट एक, एक से बहुत सारा प्लांट बन जाएगा। So this is runners. Okay, so देखते हैं Runners का एग्जांपल दिया है दुबग्रास, जिसको हम बायोलॉजिकल नेम से बोलते हैं सिन-, सिनोडन। ओके, और दिया है, और दिया है mint and wood. Okay, chamomile दिया है। When touches the ground give up the adventitious root and nodes. जब ये ग्राउंड को टच करते हैं उसी टाइम इनमें तुम्हारा adventitious root and nodes present, uh, form होता है। उसके बाद क्या होता है, the branches separate from the parents plants and from the independent plants. क्या करते हैं हम, उसको काट देते हैं। देखो यहाँ पे यू कैन सी ये हमारा पेरेंट प्लांट है। पेरेंट प्लांट का स्टेम देखो यहाँ पे टच किया है। टच करने के बाद क्या है, यहाँ पे तुम्हारा रूट बन गया है। रूट से तुम्हारा यहाँ इसका फिर तुम्हारा एक पार्ट यहाँ आ गया, यहाँ पे टच होकर रूट बन गया, यहाँ पे आ गया टच। देखो एक जगह से क्या है दूसरे जगह में ऐसे मूव किया है। तो ये एक जगह से दूसरे जगह में क्या कर रहा है, रन कर रहा है। अगर ये जो यहाँ पे बीच में है इसको हम अगर ऐसे काट देंगे तो ये नया चार प्लांट बन जाएगा। So this is how runner vegetative propagation occurs. Now come to the artificial method. Artificial method में हम पहला पढ़ेंगे cutting, grafting, sorry layering, grafting and micropropagation. ये चार बहुत ही इंपॉर्टेंट है बच्चों, you have to memorise all these things. Okay, पहले स्टार्ट करते हैं GRAFTING. GRAFTING क्या होता है? GRAFTING बहुत ही सिंपल है बच्चों। देखो हमको क्या चाहिए, दो प्लांट चाहिए, दो प्लांट चाहिए, ध्यान से सुनना मेरे बात को। दो प्लांट चाहिए होता है। एक प्लांट ऐसा जिसका रूट हो, रूट सिस्टम हो, ओके। तो ये मान लो हमारा रूट पार्ट है, ओके ओके, जिसका रूट सिस्टम होता है इसको हम स्टॉक बोलते हैं, ओके, स्टॉक बोलते हैं। और एक प्लांट ऐसा होना चाहिए जिसको हम काट के लाएंगे। मान लो ये एक प्लांट यहाँ से काटे और इसको यहाँ पे लाकर जोड़ेंगे, तो इस पार्ट को जो कटा हुआ है प्लांट है इसको बोलते हैं सियन। ओके, सियन, सियन देखो सीजर से तुम्हारा आ रहा है, तो सियन एंड स्टॉक। स्टॉक पहले से है इसलिए इसको हम स्टॉक बोल रहे हैं, जो कटा हुआ है इसको क्या बोल रहे हैं, सियन बोल रहे हैं। तो हमको दो प्लांट चाहिए, एक चाहिए स्टॉक प्लांट और एक चाहिए सियन प्लांट। स्टॉक क्या होगा जिसमें रूट सिस्टम होगा, और सियन क्या होगा जिसमें शूट सिस्टम होगा। सियन कौन सा प्लांट होगा, हमारा डिजायर प्लांट होगा। तो इसमें, इसमें क्या होता है देखो, हम पहले क्या करते हैं, रूट पार्ट को और जो तुम्हारा स्टॉक है और सियन है उनको सेम, अ, के हिसाब से काटते हैं। जैसे कि तुम्हारा ऑब्लिक Cutting बोलते हैं, डायगोनल कट बोलते हैं। मान लो ये हमारा रूट सिस्टम है, इसको हम कैसे काटेंगे, ऐसे काटेंगे। ओके, इसको हम क्या बोलते हैं, ऑब्लिक, ऐसे काटेंगे। ओके, ये हो गया, ऐसे कट कर दिए, ये हो गया हमारा स्टेम सिस्टम हो गया, ऐसे कट हुआ। फिर क्या करेंगे, जो सियन, अ, सियन पार्ट होगा, ये हो गया stalk. Okay, this is our stalk. Scion को भी कैसे काटेंगे, मान लो ये नया हमारा सियन है, तो ये हमारा सियन है, तो इस सियन को भी ऐसे ही काटेंगे। जब ऐसे काटेंगे तो हमको क्या मिलेगा, कुछ इस तरह का प्लांट मिलेगा, इस तरह का कट। ओके, तो इसको हम लाकर यहाँ पे जोड़ सकते हैं ऐसे। ओके, ऐसे जोड़ सकते हैं। फिर ये इसको जोड़ने के बाद हम बाद में क्या करेंगे, यहाँ पे ऐसे रैपिंग कर देंगे। ओके, ऐसे रैपिंग कर देंगे तो ये फिर ग्रो करेंगे। इसको इस प्रोसेस, इस मेथड को क्या बोलते हैं हम, GRAFTING बोलते हैं। तो ये हो गया सियन, ये हो गया स्टॉक। ये जो कट था इस कट को हम क्या बोलते हैं, ऑब्लिक कट। जो काट रहे हैं उस कट को क्या बोलते हैं, ऑब्लिक कट। एक मिनट, कट को क्या बोलेंगे, GRAFTING में जो कट होता है उसको क्या बोलेंगे, ऑब्लिक, ऑब्लिक कट बोलेंगे। ऑब्लिक कट का मतलब क्या हो गया, एक प्लांट है, एक प्लांट ऐसा है तो इसका कट ऐसा होना चाहिए। ओके, ये हमारा हो गया ऑब्लिक कट। चलो आगे चलते हैं, GRAFTING के बारे में देखते हैं। Okay, the process involves joining the shoot system of a plant that is known as scion. मैंने बताया था जो शूट सिस्टम होगा उसको क्या बोलेंगे, सियन बो-, हाँ सियन बोलेंगे। And the root system of the another plant को क्या बोलेंगे, स्टॉक। तो ये दोनों या वर्ड याद होना चाहिए, स्टॉक कौन सा है और सियन कौन सा है। स्टॉक होता है तुम्हारा रूट सिस्टम, ओके, स्टॉक होता है रूट सिस्टम, सियन होता है तुम्हारा shoot system. The two are joint where the sizes, diameter of the scion and stalk are very close. Obvious सी बात है, अगर सियन एंड तुम्हारा स्टॉक का अगर साइज, जो Cutting साइज है सेम नहीं होगा तो ज्वाइंट कैसे करेंगे, किसी एक का बड़ा हो गया होगा, किसी एक का छोटा हो गया, तो कैसे, अ, जोड़ सकते हैं, नहीं जोड़ सकते हैं। So their size should be, their diameter should be very close. Okay, another one is they are both cutting cut diagonally. Diagonally cut होंगे, इस कट को क्या बोलते हैं, ऑब्लिक कट बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको, ऑब्लिक, ऑब्लिक कट बोलते हैं इसको, oblique cut. Okay, oblique cut कराया जाएगा and placed facing each other. उसको हम क्या करेंगे, प्लेस करके उनको उसको फिर टैप कर दिया जाएगा। टैप करने के बाद उसको न्यूट्रिशन दिया जाएगा। न्यूट्रिशन देने के बाद वो ग्रो कर जाएगा। देखो यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे हमारा ये है स्टॉक। स्टॉक को देखो ऑब्लिकली कट किया गया है। यहाँ पे हमारा सी एन, सी एन को भी क्या किया गया है, ऑब्लिकली कट कर गया है। फिर यहाँ पे दोनों को जोड़ दिया है। जोड़ने के बाद यहाँ पे हम रैप कर दिया गया है। ओके, और इसका एग्जाम्पल तुम लोग एप्पल, ऑरेंज, वाटरमेलन और भी बहुत सारे हैं, तुम लोग जानते हो, मैंगो भी हो सकता है, उसको याद करना है तुम लोगों को। ओके, चलो आगे चलते हैं। Then come to the cutting. Cutting में क्या होता है, हम क्या करते हैं, एक प्लांट है मान लो, प्लांट का यहाँ पे तुम्हारा नोड होगा, इंटर नोड होगा, मान लो ये नोड्स इंटर नोड्स है, ये नोड्स है तुम्हारा, तो जिसमें नोड और इंटर नोड पार्ट होगा उसको हम कट कर देंगे। कट करने के बाद इसको जाकर हम क्या करेंगे, और जगह में प्लांट कर लेंगे, और इसी प्लांट, प्लांटेड पार्ट से तुम्हारा नया एक होल प्लांट मिल जाएगा। This is the process of cutting. Cutting में जनरली एक पार्ट को हम कट कर रहे हैं। वहाँ पे देखो एग्जाम्पल दिया है, मैंगो को ऐसा कर सकते हैं, गुआवा कर सकते हैं, लेमन कर सकते हैं, रोजेस को कर सकते हैं, शुगर केन को कर सकते हैं, लीची को भी कर सकते हैं। This can be cut at the point of nodes and internodes. Okay, ये तुम्हारा जो है नोड्स एंड इंटरनोड्स में कट होना चाहिए। ये बोल रहा है कि कहाँ पे काटेंगे इसको, nodes and internodes. This point are then placed in moist soil. तुम्हारा सॉइल जहाँ पे थोड़ा थोड़ा पानी होगा उसमें प्लांटेड कर देंगे। After some time it's gives adventitious roots. फिर उसके बाद क्या होगा, कुछ दिनों के बाद या कुछ टाइम के बाद क्या होगा, एडवेंटिटियस रूट फॉर्म हो जाएगा। एडवेंटिटियस रूट फॉर्म होने के बाद वहाँ पे तुम्हारा नया प्लांट ग्रो करने लगेगा। So this is cutting. Okay, you can see here. Okay, यहाँ पे देखो ये प्लांट में हमने क्या किया है, यहाँ पे देखो कट हुआ है, यहाँ पे नोड है, इंटर नोड है, उसको क्या किए हम यहाँ पे प्लांट कर दिए हैं। प्लांट करने के बाद ये नया प्लांट बन जाएगा कुछ दिनों के बाद। ये हो गया stem cutting. Now come to the root cutting. Root cutting में क्या है, देखो रूट पार्ट को हमने यहाँ पे कट किया है। इसी रूट कट, कटेड रूट को लेकर हम क्या किए हैं और एक जगह में प्लांट, प्लांट कर दिए हैं और वहाँ से तुम्हारा नया शूट बन जाएगा, नया प्लांट मिल जाएगा हमको। So this is the cutting process. Now come to the layering. Layering बहुत ही ईजी है, तुम लोग जानते हो। LAYERING में, LAYERING में क्या करते हैं, जनरली एक प्लांट होता है, उसी प्लांट का एक पार्ट को, एक स्टेम को क्या करते हैं, एक सॉइल में लेकर हम वो सॉइल में लेकर ऐसे रख देते हैं। जब सॉइल में जब इसको डाल देते हैं तो यहाँ से तुम्हारा एडवेंटिटियस रूट निकल आता है। एडवेंटिटियस रूट जब निकल आता है तो यहाँ पे तुम्हारा नया प्लांट ग्रो हो जाता है। जब नया प्लांट ग्रो हो जाता है तो ये जो हमारा स्टेम है इसको कट कर देते हैं, तो ये दोनों तुम्हारा अलग-अलग नो नया दो प्लांट बन जाते हैं। इसको हम LAYERING बोलते हैं। ओके, देखो in some plants like, uh, raspberry, jasmine तुम्हारा LAYERING होता है। The stem can be bent on and buried in the soils around the plant. After some time adventitious roots developed of the stems. The part of the stem is known as the layer. The stem can be can then develop into a new plant. देखो क्या हुआ, एग्जाम्पल है तुम्हारा रास्पबेरीज एंड जैस्मिन। यहाँ पे क्या होता है, स्टेम को हम पहले बेंड करेंगे और सॉइल के अंदर बरीड कर देंगे, मतलब डाल देंगे, पोत देंगे। Okay, after some times adventitious root form हो जाएगा वहाँ पे, उसी के हिसाब से वहाँ पे स्टेम बन जाएगा। और जो क्या हो रहा है जो और LAYERING इस प्रोसेस को क्या क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि जो स्टेम को हम बेंड किए हैं उसी स्टेम को हम LAYERING बोल रहे हैं, लेयर बोल रहे हैं। जो द लेयर मतलब यहाँ पे हो गया द बेंड स्टेम। ओके, जो पेरेंट प्लांट था उसका जो हमने जो बेंड किया है जो, अ, स्टेम को, उसको क्या बोल रहे हैं, लेयर बोल रहे हैं। सो, इसी प्रोसेस को इसी के वजह से LAYERING बोलेंगे। The stem can then develop into a new plant. Okay, you can see here, ये जो देखो हमारा स्टेम क्या है, बेंट हुआ है, इसको हम क्या बोल रहे हैं, लेयर बोल रहे हैं। ओके, लेयर करने के बाद यहाँ पे तुम्हारा एडवेंटिशियस रूट बन गया है, वहाँ से तुम्हारा नया प्लांट बन गया। उसके बाद कुछ टाइम के बाद इसको हम काट देंगे यहाँ से, तो यहाँ पे हमारा नया प्लांट बन जाएगा। Okay, this is so simple. Okay, now move to the last and important and easy one. Okay, देखो यहाँ पे क्या होता है, हमें ये इसका नाम है हमारा MICROPROPAGATION और टिश्यू कल्चर। टिश्यू कल्चर मतलब कौन सा टिश्यू कल्चर करना है हमको, कौन सा टिश्यू, टिश्यू को ग्रो करना है। We have to grow the plant tissue. Okay, MICROPROPAGATION का मतलब हो गया ग्रो और मल्टीप्लिकेशन ऑफ प्लांट टिश्यू। वहाँ से हम बहुत सारे प्लांट का बनाएँगे। ओके, ये जनरली तुम्हारे लैब में होता है, लेबोरेटरीज में होता है, और ये मॉडर्न टेक्निक है। और इसमें सिर्फ एक बार में numbers of thousands of crores of millions of plants बना सकते हैं। तो देखो, in this modern technique tissue scrap from the parent plant. पहला क्या करेंगे, इसमें हम जो प्लांट टिश्यू, जो डिजायर टिश्यू है उसको हम निकाल लेंगे पेरेंट प्लांट से, स्क्रैप कर लेंगे and place in special growing medium. उसको कट करके लेने के बाद हम क्या करेंगे, एक स्पेशल, अ, मीडियम, ग्रोइंग मीडियम होता है जिसमें तुम्हारा उस पार्ट को अगर डालोगे तो वहाँ पे ग्रो हो जाता है under the certain condition. Under certain condition का मतलब क्या है, यहाँ पे पीएच का मेंटेन किया जाता है, टेम्परेचर का मेंटेन किया जाता है, न्यूट्रिशन का मेंटेन किया जाता है। तो इसको एक हम सर्टेन या कंफर्टेबल कंडीशन बोल सकते हैं। The tissue, second point, the tissue is nourished from the nutrients in the medium until new plants are produced. तो जो टिश्यू हम वहाँ पे जो पुट किए थे, तो वो जो टिश्यू है वो नरिश्ड होगा, न्यूट्रिशन लेगा कहाँ से, जो हम न्यूट्रिएंट मीडियम जो ग्रोइंग मीडियम दिए थे। कब तक ये चलेगा? जब तक ये प्लांट ग्रो ना हो जाए। इसका एग्जाम्पल क्या है बच्चों? ऑर्किड्स हो गया, क्रिसांथेमम हो गया, एस्परेगस हो गया, बहुत सारे प्लांट्स है बच्चों जिसको हम टिश्यू कल्चर करते हैं, MICROPROPAGATION करते हैं। ये तुम्हारा एग्जाम्पल जो बुक्स में दिया है उतना है। ओके, चलो आगे चलते हैं। नाउ प्लांट टिश्यू कल्चर में यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या हुआ है, ये हमारा पेरेंट प्लांट है। पेरेंट प्लांट का यहाँ पे Cutting हो रहा है, टिश्यू पार्ट को हम क्या कर रहे हैं, काट रहे हैं, इसको मतलब स्क्रैप्ड कर रहे हैं। स्क्रैप्ड करने के बाद देखो ये एक प्लेट है, इसको हम पेट्री प्लेट बोलते हैं। This plate is known as, एक minute, this plate is known as petri plate. Okay, इस प्लेट में क्या करते हैं हम, कुछ मीडियम डालते हैं, ग्रोइंग मीडियम बोलते हैं उसको। ग्रोइंग मीडियम का मतलब क्या हो गया, उसमें बहुत सारे न्यूट्रिशन होगा, नाइट्रोजन सोर्स होगा, प्रोटीन सोर्स होगा, कार्बोहाइड्रेट सोर्स होगा, फैट सोर्स होगा, सभी का सभी सोर्स प्रेजेंट होगा इस पेट्री प्लेट में। तो यहाँ पे लिखा है tissue samples placed in agar growth medium containing nutrient and auxins. तो अगर एक मीडियम है बच्चों, जो मीडियम में यूज किया जाता है, तुम लोग पढ़े हो अगर, अगर कहाँ से मिलता है, वेयर we found अगर, अगर ये एक क्वेश्चन है, you have to answer this question in the comment section. Okay, so agar जो है एक, अ, मीडियम है, ग्रोथ मीडियम है, जिसमें ऑक्सीजन डाल के हम इस प्लेट में डालते हैं, जिसकी वजह से यहाँ पे टिश्यू ग्रो करता है। टिश्यू ग्रो करने के बाद देखो यहाँ पे देखो छोटा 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 प्लांट बने मिल गया हमको। प्लांट मिलने के बाद हमको इसको क्या करेंगे, एक जगह में लेकर प्लांट कर देंगे। प्लांट करने के बाद उसको हम ग्रो करा देंगे। तो छोटा छोटा टाइनी प्लांटलेट्स बोला गया, जिसको प्लांटलेट्स मतलब जो चारा बोलते हैं। Okay, so this is all about your plant tissue culture. जो भी डाउट्स रहेगा तुम लोग मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, any doubts. Okay, so advantages क्या है, एडवांटेजेस देखते हैं। एडवांटेजेस है the developed offspring present copies of their parent plants. If a plant has positive features the genetic information can be passed on to the offspring. Okay, क्या बोल रहा है यहाँ पे, हमको पेरेंट प्लांट का कॉपी बनाने का फायदा है। जो पेरेंट प्लांट है उसका हम कॉपी कर सकते हैं, मतलब उसका जनरेशन बढ़ा सकते हैं, उसका नंबर बढ़ा सकते हैं। Okay, then if a plant has positive features, positive features है मतलब जैसे कि अच्छा फल दे रहा है, अच्छा फूल दे रहा है, तो उसका जीन को हम नेक्स्ट जनरेशन में कन्वर्ट कर सकते हैं, मतलब फॉरवर्ड कर सकते हैं, पास कर सकते हैं। तो ये अच्छा बात है। तो हमारे पास अच्छा अच्छा जो, प्लांट्स रहेंगे। Okay, now commercially grower may profit by cloning such plants in order to ensure their crop remain compatible financially. तो ये किसको फ़ायदा है? जो हमारा फार्मर है और जो कमर्शियली जो बिजनेस करते हैं प्लांट्स का। तो मान लो हमारे घर में एक पेड़ है, आम का पेड़, अगर उसको मैं अच्छा सा पेड़ है, अगर उसका क्लोन करके नंबर ऑफ कॉपीज उसका बढ़ा दूं और एक बाग बना दूं, तो वहाँ से क्या होगा, बहुत सारे मैंगो मिलेंगे और मैं उसको बेच सकता हूँ, क्योंकि वो अच्छा मैंगो है तो वो अच्छे से बिकेगा, तो ये कमर्शियली बेनिफिट हो जाएगा। Okay, now okay, it increases the chances of plant reaching maturity effectively in nature and saves, saves growers a great deal of time and money on a commercial basis as it permits a quicker overturn. तो इसमें क्या होता है, हम इसको जल्दी बना सकते हैं। क्या हो सकता है, देखो हमको चारा बनाने के लिए सपोज मान, मान लो एक हमारे घर में एक मैंगो प्लांट है, उसी मैंगो प्लांट में या, या रोज प्लांट है, ओके रोज प्लांट है, और उसी रोज में बहुत अच्छा फ्लावर खिलते हैं। तो मैं अगर उसको वेट करूँगा, रोज बड़ा होगा, रोज बड़ा होने के बाद वहाँ पे सेक्सुअल Reproduction होगा, सेक्सुअल Reproduction होने के बाद वहाँ पे से तुम्हारा जो नया प्लांट बनेगा, ओके जो सीड्स है सीड्स नीचे गिरेगा, वहाँ से फिर तुम्हारा क्या हुआ नया प्लांट। तो ये लंबा टाइम होता है, लंबा प्रोसेस। तो इसको हम क्या कर सकते हैं, हमारे पास एक रोज प्लांट है, उसको हम थोड़ा सा कट कर दें, कट करके यहाँ पे हमारा Cutting प्रोसेस से प्लांट कर दूंगा, तो ये मैं बहुत ही जल्दी नंबर ऑफ कॉपी जो है बढ़ा सकता हूँ। तो ये मेरे लिए टाइम एंड मनी सेव करता है। ओके, तो जिसके वजह से मुझे बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है in on the basis of commercial overturn. Okay, so these are the advantages of MICROPROPAGATION and other vegetative propagation. So आज के लिए इतना ही। Thanks for watching. If you want notes then follow me on Instagram for notes. My Instagram ID is pavitra.bag. Thank you so much guys. Have a good day. Bye bye. Take care. Love you all.